तेरी हो वें जे जेकार मेरे उज्जिन के महकार उज्जैन बाबा महकाल की नगरी जहां कड़ कड़ में ईश्वरी उपस्तिती का साक्षात ऐसाज होता है जाब भक्ति, शक्ति और विश्वास के संगम पर अब भव्यता, अध्भुत, कला और सुविधाओं का संगम भी होने वाला है बाई शिव की मैनत और मोदी बाबू की इच्छा शक्ति के चलते वो कोरिडोर ताना गया है कि देखने वाले भी कहे बिना न रह सकेंगे ओफ, क्या बाते गुरू बाबा के दर्शन के लिए बला किसने उज्जेन का रुखना किया होगा लेकिन इजवार यहां का अनुभाव और अधिक सुख़द होने वाला है साब बाबा का धाम एक अलहदा स्वरूप में दमक रहा है क्योंकि महाकाल कोरिडोर का प्रथम चरण बन करता ही आ रहे नया क्या होगा जानना चाहेंगे न तो चलिए थोड़ी सी जानकारी साजा करना तो बनता है इस कोरिडोर के परिसर में भगवान शिव के 190 स्वरूप नजर आएंगे 900 मीटर लंबे करिडोर के एक और रुद्रसागर्द दूसी तरफ आकशक प्रतिमाव से सुसज़ित मियूरल वॉल बनाई गई है परिसर में शिव तांटर विस्तोत से लेकर शिव विवा और अन्य प्रसंगों को भी मूर्तिकला के माध्यम से दशाया गया है कोरिडोर में 108 हिस्तम वेसाब ये धारविक मंदिर कोरिडोर 920 मीटर के साथ देश का सबसे बड़ा कोरिडोर है डिजाइन ऐसी कि शद्धालूओं को अधिक से अधिक संख्या में सुभिदा के साथ महाकाल के दशन का लाब भी मिल सके तो बस इंतिजार कीजिए न 11 अक्तूबर का जब पीएम मोधी बावू इस कोरिडोर का लोकारपन करेंगे फिर आईएगा ज़रूर अध्भुत अनुभाव के साथ बाबा का आशिरवाद लेने के लिए तब तक गरू प्लान तो बना लीजिए आप देखते रहिए न्यूस पुरान यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृप्या लाइक करें सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को ज़रूर क्लिक करें